Hello everyone, welcome back to my channel. आज की रेसिपी है कूकर में झटपट बनने वाली वेज बिरयानी। आप इस रेसिपी को ट्राई करें, यकीन मानिए आप इसे ज़रूर दोबारा बनाकर खाएंगे। चलिए रेसिपी बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए सबसे पहले हम कूकर को अच्छी तरह से गर्म करेंगे और तेल डाल देंगे और तेल को अच्छी तरह से गर्म होने देंगे। तेल गर्म हो चुका है, इसमें सबसे पहले हम काजू को फ्राई कर लेंगे। काजू को हमें लाइट गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करके निकाल लेना है। अब इसमें हम सोयाबीन को भी फ्राई करके निकाल लेंगे लाइट गोल्डन ब्राउन में। मैंने इसे 10 मिनट के लिए पानी में, गर्म पानी में भिगो के रखा था और उसका सारा पानी निचोड़ कर निकाल लिया है। अब देख पा रहे हो सोयाबीन भी फ्राई हो चुका है, इसे हम निकाल लेते हैं। अब इसमें हम थोड़े से Paneer भी फ्राई कर लेंगे। अगर आपके पास Paneer ना हो तो आप इसे स्किप कर सकते हैं। इसे भी हल्का सा फ्राई करके हम निकाल लेंगे। Paneer निकालने के बाद इसमें हम कुछ खड़ा गरम मसाला का फ़ोरन डालेंगे। मैंने यहाँ पे तेज़ पत्ता, बड़ी इलायची, दालचीनी, लौंग और जीरा लिया है। इन सारी चीज़ों को हम कुछ सेकंड के लिए तेल में फ्राई कर लेंगे। अब इसमें हम प्याज डालेंगे। मैंने यहाँ एक स्मॉल साइज़ के प्याज को रफली काट कर लिया है। अब प्याज को हमें सॉफ्ट हो जाने तक भून लेना है। प्याज हल्का सा फ्राई हो चुका है। अब इसमें हम एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे और इसे भी हम थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे। अब देख पा रहे हो प्याज और अदरक लहसुन का पेस्ट अच्छी तरह से भून चुका है। अब इसमें हम मसाला ऐड करेंगे। यहाँ पे Biryani masala मैंने दो चम्मच डाला है। Biryani masala कैसे बनाते हैं उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। एक चम्मच हल्दी, आधी चम्मच धनिया पाउडर, नमक स्वाद अनुसार डाल दें और थोड़ा सा पानी डाल दें ताकि मसाला को मिलाने में आसानी हो, क्योंकि हमने ड्राई मसाला लिया है। इसे अच्छी तरह से मिलाने के बाद इसका फ्लेम लो कर दें और लो फ्लेम में इसे पाँच से छः मिनट के लिए पकने दें। आप देख पा रहे हो मसाला से तेल अलग हो रहा है। अब इसका फ्लेम बंद कर दें और हल्का सा इसे ठंडा होने दें, क्योंकि इसमें हम दही ऐड करेंगे। पाँच मिनट ठंडा होने के बाद मैंने इसमें ताज़ा दही डाला है तीन चम्मच, और इसे लगातार आप मसाले के साथ मिला लें। दही अच्छी तरह से मिल चुका है। अब गैस का फ्लेम ऑन कर दे और लो फ्लेम में ही इसे दो से तीन मिनट के लिए पकने दे। बट ध्यान रखिए आप इसे मिलाते रहें। आप देख पा रहे हो मसाले से तेल एकदम अलग हो रहा है, मतलब मसाला और दही अच्छी तरह से पक चुका है। अब इसमें सब्जी डालेंगे। मैंने यहाँ पे थोड़े बड़े साइज़ के फूल गोभी डाले हैं, Beans थोड़े से डाले हैं, गाजर और मेरे पास Beetroot था तो मैंने उसे भी डाला है। आप इसे स्किप कर सकते हैं, आपके पास जो भी वेजिटेबल हो आप डाल सकते हो। कद्दू बैगन आप छोड़ के इसमें आप मटर भी यूज़ कर सकते हो। इसे अच्छी तरह से मिलाने के बाद हम फ्राई किया हुआ सोयाबीन डालेंगे। जब तक सब्जी भून रहा है तब तक हम राइस धो लेते हैं। आपको चावल डालने से 10 मिनट पहले राइस को अच्छी तरह से धो लेना है। मैंने यहाँ पे बासमती चावल एक गिलास लिया है। आप देख पा रहे हो सब्जियाँ अच्छी तरह से मसाले के साथ फ्राई हो चुकी है। अब इसमें हम फ्राई किया हुआ Paneer डालेंगे जो हमने स्टार्टिंग में फ्राई करके रखा था, और यहाँ पे थोड़े से मैंने मटर भी ऐड किए हैं। इसे अच्छी तरह से मिलाने के बाद हम Paneer को भी मसाले के साथ कुछ मिनट के लिए बस भून लेंगे।
इसमें आप पानी डालने से पहले Paneer को डालें। अगर स्टार्टिंग में आपने सब्जी के साथ Paneer डाला तो वो टूट जाएगा। अब इसमें हम पानी ऐड करेंगे। जितना आपने चावल लिया है उसका डेढ़ गुना पानी डालना है। मैंने 1 गिलास राइस लिया था तो यहाँ पे डेढ़ गिलास पानी डाला है। पानी डालने के बाद इसे हम अच्छी तरह से मिला लेंगे। इस टाइम में आप नमक ज़रूर टेस्ट कर लें, अगर नमक कम लगे तो आप यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। इसमें हल्का सा उबाल आएगा, उसके बाद इसमें हम राइस डालेंगे। चावल डालने के बाद इसमें आपको पुदीने का पत्ता और हरा धनिया डालना है। आप इन सब का अमाउंट अपने हिसाब से अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालें। अब इसमें हम फ्राई किया हुआ थोड़ा से प्याज डालेंगे और थोड़े से काजू डालेंगे जो स्टार्टिंग में हमने फ्राई करके डाला था। अब इसमें एक बड़ा चम्मच देसी घी डालकर इसका ढक्कन बंद कर दे और इसे हाई फ्लेम में एक फुल सीटी आने तक इसे पकने दे। एक फुल सीटी आने के बाद इसका फ्लेम आप लो कर दे और लो फ्लेम में इसे दो मिनट के लिए रहने दे और उसका फ्लेम बंद कर दे दो मिनट के बाद। और कूकर का सारा प्रेशर निकलने दे, उसके बाद आप इसे खोलकर चेक करें। कूकर का सारा प्रेशर निकलने के बाद इसे आप देख सकते हो एक एक दाना बिल्कुल अलग बना है। इसे अच्छी तरह से आप मिला लें। आप देख पा रहे हो वेज बिरयानी बनकर रेडी है। अब इसे गर्मा गर्म आप सर्व करें। ये दही या रायता के साथ बहुत ही टेस्टी लगता है। आपको किसी सब्जी या ग्रेवी की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अगर आपको ये सिंपल सी रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को।